Hello everyone, welcome back to my channel XriGyan। और आज हम कवर करने वाले हैं क्लास इलेवेंथ की Geography का Unit 1, जिसका नाम है Geography as a Discipline। इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं कि आखिर Geography को पढ़ने की ज़रूरत क्या है, why it is important to study geography. So चलिए चैप्टर को शुरू करते हैं। और अगर आप चैप्टर को ध्यान से देखेंगे तो सबसे पहला सवाल यही है कि why should we study geography, आखिर हम Geography क्यों पढ़ते हैं। इस सवाल का जवाब जानने के लिए प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखिएगा। We live on the surface of the earth, हम पृथ्वी की सतह पर रहते हैं। Our lives are affected by our surroundings in many ways, यानी कि हमारा जीवन हमारे आस पड़ोस में हो रही प्रक्रियाओं से बहुत अच्छी और बुरी तरह प्रभावित होता है, वो भी कई तरह से, राइट। तो we depend on the resources to sustain our self in the surrounding areas, मतलब हमें कई सारी चीज़ों की स-, स-, कई संपदाओं की ज़रूरत होती है जिनसे हम अपना निजी, अ, रोज़मर्रा के जो जीवन है उसका निर्वहन करते हैं। नेचुरल का मतलब क्या है? Natural means of subsistence, edible plants, मतलब जो ख-, प्लांट्स खाए जा सकते हैं या फिर यूज किए जा सकते हैं। Animals with the passage of time, we develop tech, हमने कई सारी ऐसी टेक्नोलॉजीज को डेवलप किया है और कई सारी चीज़ों को प्रोड्यूस करना स्टार्ट किया है, जैसे कि चावल, दाल, आट, मतलब फूड ग्रेन्स जितने भी हैं, और इन सब चीज़ों को हमने डेवलप कर लिया है, अपनी टेक्नोलॉजी के हिसाब से हम ग्रो कर सकते हैं, राइट। अब देखिए नेचुरल रिसोर्सेज में हमारे पास land, soil, वाटर, ये सबसे इम्पॉर्टेंट नेचुरल रिसोर्सेज हैं। लेकिन बदलते मौसम के साथ साथ नेचुरल बेस को भी, नेचुरल रिसोर्सेज को भी चेंज होना पड़ता है, और जैसे ही मौसम में बदलाव देखा जाता है तो नेचुरल रिसोर्सेज में भी चेंजेस देखने को मिलते हैं, और ज-, इसीलिए हमें टेक्नोलॉजी को डेवलप करते रहना पड़ता है। लेकिन टेक्नोलॉजी के डेवलपमेंट से भी हमारे नेचर पर कुछ कभी-कभी अच्छे और कभी-कभी बुरे प्रभाव पड़ते हैं। As a geography of, as a student of geography, एक भूगोल के विद्यार्थी होने के नाते आपको इस बात की जानकारी होनी चाहिए और आपको ये जानने की इच्छा भी होनी चाहिए कि आखिर बारिश कैसे होती है, आकाश नीला क्यों होता है, नेचुरल रिसोर्सेज पे और हमारा जो, हमारी जो एक्टिविटीज़ हैं उसका नेचर पे कैसा इम्पैक्ट पड़ता है। पॉजिटिव और निगेटिव दोनों ही इफ़ेक्ट्स को ध्यान में रखना चाहिए, ठीक है।
अपने आसपास की सराउंडिंग्स को जानने के लिए Geography को पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है। The understanding and the skill obtained in modern scientific techniques such as GIS and computer cartography equip you to meaningful contribute to the national endeavour to development. मतलब आजकल की जो टेक्नोलॉजी है, जो टेक्निक्स हैं, वो हम देश के प्रति काम में यूज कर सकते हैं, राइट। अब देखते हैं कि आखिर Geography है क्या। अर्थ इज आवर होम, पृथ्वी हमारा घर है। एंड ये सिर्फ हमारा घर नहीं है, इसमें छोटे बड़े ढेर सारे जीव जंतु और ढेर सारे पेड़ पौधे भी रहते हैं। इसीलिए, इसीलिए अर्थ का जो सरफेस है वो एक जैसा नहीं है, क्योंकि यहाँ सिर्फ एक तरह की चीज़ें नहीं हैं। कहीं माउंटेन्स हैं, कहीं हिल्स हैं, कहीं वैलीज हैं, कहीं प्लेन्स हैं, कहीं प्लेट्यूज हैं, कहीं ओशियंस हैं, कहीं लेक्स हैं, कहीं डिजर्ट्स हैं। यानी कि कहीं पहाड़ हैं, राइट, कहीं घाटियाँ हैं, कहीं दर्रे हैं, कहीं समतल मैदान है, कहीं पठार है, कहीं समुद्र है, कहीं झील है, कहीं रेगिस्तान है। और इन अलग-अलग इलाकों में अलग-अलग तरह के जीव जंतु भी हैं और अलग-अलग लोकेशंस के हिसाब से अलग-अलग तरह की सराउंडिंग्स है। जैसे कि कहीं कहीं सिटीज़ हैं, कहीं कहीं गांव हैं, कहीं कहीं रास्ते हैं, कहीं कहीं रेलवेज़ हैं, कहीं कहीं पोर्ट्स हैं, कहीं कहीं सी पोर्ट्स हैं, कहीं कहीं एयरपोर्ट्स हैं, राइट, और कहीं कहीं मार्केट है। तो इस तरह से अलग-अलग जगहें हैं, अलग-अलग तरह की फिजिकल फीचर्स हैं और अलग-अलग तरह के हमारे कल्चर्स भी अलग-अलग हैं। तो बहुत सारी वेरिएशंस है पृथ्वी पे। और ये जो विविधता है, मतलब फिजिकली भी और कल्चरली भी, कहीं रास्तों का, कहीं पहाड़ों का, पर्वतों का, इन सब चीज़ों का जो आपस में रिश्ता है वो हमें ये समझने में मदद करता है कि physical environment और सोशियो कल्चरल फीचर्स के बीच क्या रिश्ता है। ठीक है, तो देखिए, the physical environment has provided the stage. Physical environment जो है वो हमें एक ऐसा मंच प्रदान करता है जहां हम अपनी एक्टिविटीज कर सकते हैं, हम अपनी सोसाइटीज़ बैठा, अ, सेट कर सकते हैं, हम अपना सारा स्किल्स यूज कर सकते हैं, हम अपना सारा टूल्स यूज कर सकते हैं, टेक्निक्स यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो physical environment क्या है, एक स्टेज की तरह है जहां हम सब एज ए मतलब एक्टर एक्ट करते हैं।
अगर एकदम सिंपल भाषा में कहें तो देखिए, geography is the description of earth, यानी कि भूगोल पृथ्वी को विस्तार पूर्वक पढ़ने का एक साधारण सा विषय है। अब इस साधारण से विषय को आप कॉम्प्लिकेटेड भी बना सकते हैं, जटिल भी बना सकते हैं। सबसे पहली बार Geography शब्द का इस्तेमाल eratosthenes ने किया था और इसीलिए eratosthenes को फादर ऑफ Geography भी कहा जाता है। ठीक है, और ये कब किया था? 276 से 194 बीसी के बीच। ये एक ग्रीक स्कॉलर थे, ठीक है, और इन्होंने ही पहली बार Geography का, Geography शब्द का इस्तेमाल किया था। Geography शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है। सबसे पहला जियो और दूसरा ग्राफोज। जियो का मतलब होता है अर्थ और ग्राफोज का मतलब होता है डिस्क्रिप्शन। ठीक है, तो Geography का मतलब है अर्थ का डिस्क्रिप्शन। लेकिन अब देखिए Geography के भी बहुत सारे पार्ट्स हैं, जैसे नेचुरल साइंस में geology, pedology, oceanography, botany, zoology and meteorology. तो आपको पता होगा कि मीटियोरोलॉजी किस चीज़ के लिए यूज होता है? वेदर। वेदर फोरकास्टिंग कौन करता है? Indian meteorological department, right. Botany में हम प्लांट्स के बारे में पढ़ते हैं, जूलॉजी में हम एनिमल्स के बारे में पढ़ते हैं, और इसी तरह अलग-अलग ब्रांचेस में अलग-अलग चीज़ों को डिटेल में स्टडी की जाती है। हम सबको ये बात अच्छी तरह पता होना चाहिए कि अर्थ के सरफेस पे बहुत तरह के वेरिएशंस देखे जाते हैं और उस, उस हर वेरिएशन को जो एक जियोग्राफर है वो मेजर करने की और उसको समझने की कोशिश करता है। ठीक है, देखो, therefore logical to perceive geography as the study of area differentiation. मतलब जो भी डिफरेंसेस देखने को मिलती हैं उस हर चीज़ को क्या किया जाता है, स्टडी किया जाता है। Study all those phenomena which has vary over space. पूरे स्पेस में जो कुछ भी वेरी करता है हर चीज़ को स्टडी करना। Geographers do not study only the variations in the phenomena. Geographer सिर्फ बदलाव को ही नहीं स्टडी करते हैं। देखो, not over the earth surface, सिर्फ अर्थ सरफेस पे ही नहीं, but also study the association with other factors which cause the variations. For example, मतलब हम हर चीज़ को स्टडी करने की कोशिश करते हैं, जैसे कि क्रॉपिंग पैटर्न्स। क्रॉपिंग पैटर्न्स आपको पता होगा ना, इंडिया में तीन क्रॉपिंग पैटर्न्स होते हैं, रबी, खरीफ और जैद।
तो इस तरह से क्रॉपिंग पैटर्न्स अलग अलग देश में अलग अलग फिजिकल फीचर्स के हिसाब से क्रॉपिंग पैटर्न्स अलग अलग होते हैं, ठीक है। और क्रॉप्स किस चीज़ पर डिपेंड करते हैं, वहाँ कैसी soil है, वहाँ का क्लाइमेट कैसा है, इन सब चीज़ों के ऊपर डिपेंड करते हैं, राइट। और किसानों के ऊपर भी डिपेंड करता है कि, कि वहाँ की मार्केट कैसी है, फार्मर्स की कैपेसिटी कैसी है, फार्मर्स क्या उगा सकते हैं, क्या नहीं उगा सकते, कितना इन्वेस्ट कर सकते हैं, कैसी टेक्नोलॉजी है उनके पास, इन सब चीज़ों पर भी डिपेंड करता है। A geographer explains the phenomena in a frame of cause and effect relationship. मतलब जब भी एक जियोग्राफर कोई बात बताता है तो वो दोनों चीज़ें बताता है, कॉज भी और इफेक्ट भी। मतलब ये करने पर ये होगा, बारिश होगी तो फसल अच्छी होगी, ठीक है, इस तरह की चीज़ें। The geographical phenomena, both the physical and human, are not static but highly dynamic. मतलब जो कुछ भी हो रहा है पृथ्वी पे, चाहे वो इंसान कर रहा हो, चाहे पृथ्वी पे जियोग्राफिकली हो रहा हो, वो दोनों ही बहुत ही ज़्यादा चेंज होते रहते हैं, ठीक है, वो स्टेटिक नहीं है, एक जैसे नहीं रहते हैं, ठीक है। पुराने समय के जो लोग थे, आदि मानव जो थे, वो लोग पूरी तरह से सिर्फ और सिर्फ किस चीज़ पर निर्भर करते थे, अपने आसपास के एनवायरनमेंट पर निर्भर रहते थे। इसीलिए उस समय Geography को study of nature and human interaction as the integrated whole के नाम से भी जाना जाता था। Human is a integral part of nature, nature मतलब हम भी प्रकृति का एक हिस्सा है, ठीक है, और प्रकृति के साथ हमें तालमेल बना कर रखना चाहिए। Nature has imprints of human, यानी कि नेचर्स पे मीन्स नेचर में ह्यूमंस का भी कुछ रोल है। Nature has influence different aspects of human life, मतलब नेचर भी क्या करता है कि मानव जीवन को कई तरह से प्रभावित करता है। It imprints can be noticed on, देखो जैसे कि फूड, क्लोथिंग मतलब रोटी कपड़ा और मकान, फूड मतलब कपड़ा, क्लोथ मतलब फूड मतलब खाना, क्लोथ मतलब कपड़े और शेल्टर मतलब छत। तो रोटी कपड़ा और मकान और साथ ही साथ काम, क्योंकि बिना काम के आज न कोई रोटी देगा, न कपड़े और ना मकान, तो सबसे ज़रूरी है काम।
Human beings have come to terms with nature through adaptation. Adaptation का मतलब है ढल जाना। जैसा जहाँ का माहौल वहाँ उस तरह से ढल जाने को adaptation कहा जाता है। और modification, modification मतलब उस जगह को अपने हिसाब से बदल लेना। आपको जैसी ज़रूरत हो, अगर आप वैसे किसी चीज़ को बदल लेते हो तो उसे मॉडिफाई, modification कहा जाता है। जैसे आज कार मॉडिफाई होता है तो कार कैसे मॉडिफाई होता है, जो मेरी ज़रूरतें हैं उस हिसाब से उस कार को बदल दिया जाता है, उसके पार्ट्स, उसकी सीट, उसकी टोर्क, हर चीज़ को चेंज कर दिया जाता है। तो सेम चीज़ है, modification का मतलब बस यही है। आदि मानव से आज की जो मानव है वो उसने एक अलग ही स्टेज पार कर ली है। अब हम आदि मानव नहीं हैं, ठीक है। देखो आदि मानव क्या थे, which were directly dependent on the immediate physical environment. मतलब उनको खाना चाहिए तो या तो पेड़ पौधों से फल तोड़ेंगे या तो फिर किसी जीव का मर्डर करेंगे, मुर्गियाँ, मछलियाँ, जो भी हो वो जीव जंतुओं से अपना पेट भरेंगे। लेकिन आज की society, present society have modified their natural environment. तो उन्होंने अपना natural environment बदल दिया है। सारे जंगल तो लगभग आजकल कोई जंगल में तो रहना ही नहीं चाहता है, सबसे पहली बात। बाय इन्वेंटिंग यूजिंग टेक्नोलॉजी, अब हमारे पास अलग-अलग तरह की टेक्नोलॉजी है, कार है, बाइक है, प्लेन है, ट्रेन है। तो जंगल में रहना तो बहुत दूर की बात है, अब आपको ग-, मतलब शहर से थोड़ा सा भी दूर रहने में काफ़ी तकलीफ़ महसूस होती है, राइट। गांव में भी लोग आजकल बहुत कम रहना पसंद करते हैं क्योंकि वहाँ मेडिकल फैसिलिटीज़ भी कम होती हैं, ट्रांसपोर्ट उतना अच्छा नहीं होता, कहीं-कहीं एजुकेशन भी उतना अच्छा नहीं है। तो ये सारी चीज़ें हैं। Human beings were able to loosen the shackles of their physical environment. मतलब physical environment में जितनी भी प्रॉब्लम्स थी ना, उन सबको हम आज टैकल कर सकते हैं। Technology help in reducing the hardness of labour. बहुत कम मेहनत करनी पड़ती है, पहले बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती थी, ठीक है। पहले सर पे सारा सामान लाद कर एक जगह से दूसरी जगह पैदल जाना पड़ता था, उसके बाद साइकिल हुआ, बाइक्स हुई, उसके बाद कार हुए, अब प्लेन हो गए। तो अब इतनी मेहनत करके पैदल कहीं नहीं जाना पड़ता, ठीक है। जितनी देर में एक आदमी काम करता था उतनी देर में अब एक आदमी दस लोगों का काम कर सकता है, ठीक है। तो ये हमारी टेक्नोलॉजी का फ़ायदा है। The interaction between physical environment and human being has been very succinctly described by a poet in the following dialogues between human and nature. एक कवि हैं जिन्होंने प्रकृति और भार इंसानों के बीच का जो रिश्ता है, जो तालमेल है, उसको एक कविता के थ्रू लिखा है। और उन्होंने लिखा है कि भगवान आपने ज़मीन बनाई, मिट्टी बनाई, मैंने क्या बनाया? कप। आपने रात बनाया और मैंने बनाई लैंप। आपने जंगली जानवर बनाए, पहाड़ बनाए, ठीक है, रेगिस्तान बनाए और मैंने बनाया कंफर्टेबल गद्दा, फ्लावर बेड्स, फूलों से सुसज्जित बिस्तर, फूलों से सुसज्जित गार्डन्स। तो देख रहे हो कि मतलब यहाँ कंपैरिजन क्या हो रहा है कि नेचर और इंसानों ने किस तरह से अपने आप को अडेप्ट किया है, इसी चीज़ का तो एग्जाम्पल है ये कविता। अगर भगवान ने हमें रात का अंधेरा दिया है तो हमने उसमें क्या क्रिएट कर लिया है? लैंप बना लिया है। अगर रात रेगिस्तान दिया है तो वहाँ भी हम फूल को उगाने की और फुलवारी बनाने की क्षमता रखते हैं। ठीक है। With the help of technology, human beings moved from the stages of necessity to a stages of freedom. मतलब नेसेसिटी की स्टेज से अब फ्रीडम की स्टेज पे आ गए हैं। They have put their imprints everywhere. आज इंसानों की पहुंच हर जगह है। ठीक है। And created new possibilities in collaboration with nature. और आज नई नई चीज़ें संभव हैं। We now find humanized nature and naturalized human beings and geography studies this interactive relationship. तो इंसान और नेचर के बीच की इस इंटरेक्शन को, इस तालमेल को, इस वार्तालाप को ही आज Geography में स्टडी की जाती है। राइट। आई होप कि आपको ये यहाँ तक अच्छे से समझ में आ रहा होगा। अब देखिए, the link and nodes, the roots and settlement of type of hierarchies. मतलब हर तरह के लोगों का सेटलमेंट का मतलब है एक जगह रहना। ठीक है, तो ये सब चीज़ें अब हम डिटेल में देखते हैं। इन सब चीज़ों को ऑर्गेनाइज्ड वे में स्टडी की जाती है, मतलब सुसज्जित रूप से, ढंग से। As a social science discipline, geography studies the spatial organization and spatial integration. Geography as a discipline is concerned with three sets of questions. तो Geography as a Discipline में तीन क्वेश्चंस को पूछा जा, मतलब तीन क्वेश्चंस को मानकर चला जाता है। Some questions are related to the identification of patterns of new natural and cultural features as found over the surface of earth. तो पृथ्वी की सतह पर पाए जाने वाले कल्चरल फीचर्स और नेचुरल फीचर्स के बारे में देखा जाएगा।
दूसरा, some questions are related to the distribution of natural and human cultural features. मतलब नेचर ने कैसा फीचर्स दिया है और ह्यूमंस ने कैसा दिया है, ठीक है ना, इस बात को। तो देखिए, taken together both these questions take care of distributional and locational aspects of the nature and cultural features. These questions provided inventories informed of weather features and weather located. It has a very popular approach during the colonial period. ठीक है, तीसरा सवाल था कि the third question is related to the explanation of the causal relationship between features and processes phenomena. मतलब किस चीज़ के होने से किस चीज़ का होना निश्चित होता है। अगर बारिश होगी, बारिश होगी तो वहाँ पेड़ पौधों का ज़्यादा होना निश्चित है। अगर बारिश के बाद क्या होगा, वहाँ सूरज निकल आए तो, राइट। Geography की जब स्टडी की जाती है तो उसमें हम ये भी देखते हैं कि आखिर ये माउंटेन जो है वो माउंटेन यहाँ आया कैसे, आखिर अगर ये ओशियन है तो ये ओशियन बना कैसे, ठीक है। Distribution, location, concentration, phenomena over space and interprets them providing explanations. तो हर चीज़ की एक एक्सप्लेनेशन होती है। जैसे आपने देखा होगा ना कि मतलब कहा जाता था कि सबसे पहले जितना भी लिथोस्फीयर था, मतलब जितना भी थल मंडल था वो एक ही जगह था, और बाद में वो एक एंडोजेनिक फोर्स की वजह से टूट गया और अलग-अलग कॉन्टिनेंट्स में डिवाइड हो गया। तो इस तरह से आपने जियोलॉजिया, पेंजिया, पेंथालासा, इन सब चीज़ों का नाम आपने सुना होगा। इसके बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे लेकिन अभी नहीं। अब देखिए geography as a integrating discipline. Geography is a discipline of synthesis. It attempts spatial synthesis and history attempts temporal synthesis. तो हिस्ट्री क्या है? हिस्ट्री क्या है? टेम्पोरल सिंथेसिस। लेकिन Geography क्या है? Spatial synthesis. It approaches is holistic in nature. इसका अप्रोच कैसा है? Holistic in nature. It recognizes the fact that world is a system of interdependencies. मतलब आज जो वर्ल्ड है वो क्या है? इंटरडिपेंडेंट। इंटरडिपेंडेंट का मतलब एक दूसरे पर डिपेंडेंट, ठीक है। एक दूसरे पर डिपेंडेंट कैसे? देखो, मान लो कि एक टीचर है, ठीक है, और उसको टीवी देखनी है तो टीवी पे वो एक्टिंग तो करेगा नहीं, कोई एक्टर है, एक्टर के बच्चे को कौन पढ़ाएगा? टीचर। ठीक है, अगर बीमार हो गए तो कहाँ जाओगे? डॉक्टर के पास। लेकिन डॉक्टर के बच्चे को हर किसी को जान कौन बचा रहा है, सरहद पे सबकी रक्षा कौन कर रहा है? आर्मी। ठीक है, तो सुरक्षा के लिए हम आर्मी पे डिपेंडेंट है, हेल्थ के लिए डॉक्टर पे डिपेंडेंट हैं, कोई टेक्निकल नॉलेज चाहिए तो आप इंजीनियर्स के ऊपर डिपेंडेंट हैं, मतलब अगर इन इंस्टीट्यूशनल नॉलेज चाहिए तो आप टीचर के ऊपर डिपेंडेंट हैं। ठीक है, अगर आपको कोई छोटा मोटा काम करवाना है तो आप लेबर के ऊपर डिपेंडेंट है। तो इस तरह से हम सब एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट है। एक लेबर को भी एक टीचर की ज़रूरत पड़ेगी, डॉक्टर की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है ना, आर्मी की ज़रूरत पड़ेगी, और ठीक उसी तरह एक आर्मी को भी टीचर की ज़रूरत पड़ेगी, एक्टर को भी पड़ेगी, डॉक्टर को भी पड़ेगी। इसीलिए हम सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। The present world is being perceived as a global village. Global village इसलिए कहा जाता है क्योंकि आज, ठीक है, डिस्टेंस चाहे कितना भी हो, लेकिन बहुत ही कम समय में हम इंडिया से दुबई भी जा सकते हैं, अफ़गानिस्तान भी जा सकते हैं। अफ़गानिस्तान तो अभी खैर ना ही जाए तो अच्छा है, और साथ ही साथ अमेरिका या फिर ऑस्ट्रेलिया भी जा सकते हैं। डिस्टेंस बहुत है, बट फिर भी आप एक दिन के भीतर या फिर एक डेढ़ दिन के भीतर ही आप इन सभी जगहों पर जा सकते हैं। आज एक ही जगह पर रहकर आप इन सभी जगहों पर आपके रह रहे दोस्तों से आप बात कर सकते हो। तो जब आप बात कर सकते हो, आप एक दूसरे से मिल सकते हो, इंटरेक्ट कर सकते हो, तो इसीलिए क्या कहा गया कि आज ये जो पूरी पृथ्वी है वो एक ग्लोबल विलेज है। ठीक है, और इसका कारण क्या है? बेटर मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट। हमारे पास बहुत ही बेहतर यातायात के साधन हैं। ऑडियो विजुअल मीडिया है जिससे हम बात कर सकते हैं, देख सकते हैं, वीडियो कॉलिंग कर सकते हैं। ठीक है, technology has provided better chances of monitoring natural phenomena. आज हम ये पता कर लेते हैं कि बारिश कब होगी, कितनी देर होगी, राइट, कहाँ भूकंप आने वाला है, कहाँ तूफान आने वाला है, ये सारी चीज़ें लगभग लगभग पता लगा ली जाती हैं। Geography as a integrating discipline has interface with numerous natural and social sciences. तो इन्हीं सारी चीज़ों को स्टडी की जाती है Geography में। All the sciences whether natural और सोशल, हर तरह का विज्ञान, चाहे वो नेचुरल हो चाहे वो सोशल हो, इन दोनों को ही एक बेसिक ऑब्जेक्टिव होता है। क्या कि रियलिटी को समझें। तो रियलिटी को समझने के लिए साइंस को समझना जरूरी होता है। Geography attempts to comprehend the association of phenomena as related in sections of reality. Shows that relationship of geography with other sciences. तो अलग-अलग साइंस के साथ भी Geography के अपने रिश्ते हैं, ठीक है। Every discipline concerned with scientific knowledge is linked with geography as many of other elements. मतलब आप जो कुछ भी पढ़ रहे हो, चाहे वो साइंस में पढ़ो या किसी भी चीज़ में पढ़ो, वो क्या है कि Geography से रिलेटेड करता है। मान लो कि आप Geography साइंस में बायोलॉजी पढ़ रहे हो, तो बायोलॉजी में आप किस चीज़ के बारे में पढ़ोगे? या तो एनिमल्स के बारे में पढ़ोगे या तो फिर ह्यूमन बींग्स के पढ़-, बारे में पढ़ोगे, राइट। और ह्यूमन बींग्स और एनिमल्स, चाहे फिर आप प्लांट्स के बारे में ही पढ़ लो, चलो जूलॉजी, बॉटनी में प्लांट्स के बारे में ही पढ़ लो, तो ये तीनों ही चीज़ें Geography का हिस्सा हैं। लेकिन जब आप इसे डिटेल में पढ़ते हो, जैसे कि प्लांट्स का फोटो, फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस पढ़ते हो, तो वो साइंस का हिस्सा है। तो आखिर साइंस किस चीज़ का हिस्सा हुआ? साइंस भी Geography का हिस्सा हुआ कि नहीं? बस यही बात समझाने की कोशिश की जा रही है कि every discipline concerned with scientific knowledge, scientific knowledge is linked with geography. हर चीज़ क्या है, Geography से रिश्ता रखती है। जियोग्राफर्स और geography helps in understanding the reality in totality in its spatial perspectives. Geography does not only takes note on the place but integrates them holistically, which may be different at other places. A geographer is required to have a broad understanding. जो Geography पढ़ाता है उसकी जो सोच है वो बहुत ही बड़ी होनी चाहिए, बहुत ही बड़ी होनी चाहिए, ठीक है। जो वो इस चीज़ को रिलेट कर सके, एक चीज़ को दूसरी चीज़ से रिलेट कर सके कि इस चीज़ के होने पर ऐसा प्रभाव पड़ेगा, ठीक है। This integration can be understood with some examples. Geography influences historical events. Geography किस चीज़ पे प्रभाव पर डालती है? हिस्टोरिकल इवेंट्स पे, जो पहले हो चुके हैं। Spatial distance itself has a very potent factor to alter the course of history of the world. Spatial depth provide defense to many countries, particularly in the last centuries. In traditional warfare, countries with large size in area gain time at the cost of space. मतलब जो बड़ी-बड़ी कंट्रीज थी उन्होंने, उन्हें क्या मिला? टाइम मिला और जो जगह थी उसकी कीमत मिली। The defense provided by oceanic expanse around the countries of the new world has protected them from wars being imposed on their soil. मतलब मान लो कि ये एक जगह है जिसके चारों तरफ सिर्फ और सिर्फ पानी है, ठीक है, तो समुद्र ने इन सबको क्या दे दिया, एक एक्स्ट्रा फीचर्स दे दिया कि कोई भी आएगा तो वो तैर कर आएगा या फिर प्लेन से आएगा, तो उसे सबसे पहले इस वाटर को पार करना पड़ेगा, और जितनी ज़्यादा लंबी और बड़ी वाटर होगी उतना ज़्यादा उनको प्रॉब्लम होगा आने में, राइट। तो उनको क्या हो गया कि एक सिक्योरिटी मिल गई। तो ओशियानिक एक्सपांस जो है उसने क्या कर दिया, एक सिक्योरिटी दे दी, प्रोटेक्शन दे दिया। किस चीज़ से? युद्ध से, कि बेटा आने से पहले आपको जहाज बना कर आना पड़ेगा। ठीक है, सबसे पहली सिचुएशन ये है। In India Himalayas have acted as a great barriers. Bharat में हिमालयन माउंटेन्स जो है उन्होंने अवरोध का काम किया। अवरोध मतलब एक तरह से हर्डल्स मान लो, जो किसी को भी आने से रोकते हैं। इतना ऊंचा पहाड़, इस पे इधर से चढ़ के इधर आते आते आदमी बर्फ में दफन हो जाता है इस जगह पर। ठीक है, इस पहाड़ को इस तरफ से इस तरफ क्रॉस ही नहीं कर पाते ज़्यादातर लोग। तो इस वजह से क्या होता है कि हमारा जो हिमालय है वो हमारे लिए एक वॉल का काम करता है, दीवार का काम करता है। ठीक है, दीवार के इस तरफ आना किसी भी इंसान के लिए थोड़ा मुश्किल हो जाता है। साथ ही हमारे पास सी कोस्ट भी है, समुद्री तट भी है। वो वैसे तो आने के लिए एनकरेज करता है, प्रेरित करता है लोगों को, लेकिन साथ ही साथ कुछ बाधाओं को पार भी करना पड़ता है। एशिया, यूरोप, अफ्रीका, ये सब भारत में आ सकते हैं वेरी इजीली। किसके थ्रू? सी कोस्ट के थ्रू, राइट। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, अच्छी तरह से समझ में आया होगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। साथ ही साथ अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दीजिए ताकि वो भी इस क्लास का फ्री में फ़ायदा उठा पाएँ। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए keep studying, keep growing, have a great day.